ओके आज हम सिटी के बारे बात करेंगे विशाखापट्टनम के बारे में। आंध्र प्रदेश में आता है ओके। और ये याद रखिए कि इसका जो पॉपुलेशन है वो अराउंड अभी वैसे तो 2011 में इसका पॉपुलेशन था two point something two point zero three five okay million. तो अभी ऑलमोस्ट ये पार कर चुका होगा थ्री मिलियन या थ्री मिलियन तक रहेगा। जो भी एग्जैक्ट जिनको भी अमाउंट पता है मतलब नंबर पता है सॉरी पॉपुलेशन का तो मुझे कमेंट बॉक्स में भी लिख के बता सकते हैं। ओके गाइज़ जो बंदे नए हैं तो उनके लिए हम बता दें कि हम बिज़नेस से आइडियाज़ हम ऑलरेडी हंड्रेड वीडियो पोस्ट कर चुके हैं तो वो आप देख सकते हो। ये वीडियो हम प्रॉपरली बना रहे कि सिटी वाइज अगर कोई बिज़नेस करना चाहता है, जैसे बहुत बार होता है ना कि नहीं, मैं वो बड़ी सिटी में नहीं गया, इसके लिए मैं बिज़नेस नहीं कर सकता, या जो भी रीज़न ऐसे देते कि नहीं भाई वो सिटी उतना नहीं है, मैं कैसे करूँगा, मेरे सिटी में उतना नहीं हो पाएगा, प्रॉफिट नहीं होता, तुम बड़े लोग हैं, तुम बड़े सिटी में रहते हो, इसके लिए ये जो रीज़न है ना, वो रीज़न हटा दो, ओके। ऐसा कुछ नहीं रहता। आप छोटे से आप छोटे सिटी में भी अच्छा घटा वो सिटी को बड़ा सिटी बना सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड रहता है, ओके। तो गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए और लाइक बटन दबाते वक्त ये नया न्यू सब्सक्राइबर के लिए जो ऑफ़र है वो ये ऑफ़र एंजॉय कीजिए। ये ऑफ़र क्या है कि जो स्टूडेंट रहेंगे या हाउस वाइफ या सीनियर सिटीजन या जो कोई भी जॉब करते होंगे या हैंडीकैप रहेंगे तो उनके लिए फ्री बिजनेस कंसल्टेंस है। आप मेल करके आप अपनी डिटेल भेज के आप जो भी बिज़नेस करना चाहते हैं या क्या बिज़नेस कर सकते हो उसके रिगार्डिंग हमसे इंफॉर्मेशन ले सकते हो फ्री में। अभी ये बेनिफिट्स हैं, मतलब बिज़नेस चूज़ करने के बाद जो भी सर्विसेज लगते हैं उसके रिगार्डिंग भी आप हमसे इंफॉर्मेशन ले सकते हो। अभी डिटेल में देखते हैं, देखो अभी विशाखापट्टनम बहुत ही प्यारी सिटी है, मतलब मैं चाहूँगा कि अगर आप कोई ट्रेडिशनल ओके ये सब चीज़ें देखना चाहते हो तो आप ज़रूर विज़िट करें विशेष विशाखापट्टनम में। बहुत ही खाना बहुत अच्छा है, मतलब आंध्रा का खाना हर एक फ्लेवर आपको वहाँ पे चखने के लिए मिलता है। अगर आप मील्स लोगे तो आपको हर एक मिल जाता है खाने में। ये बहुत ही आ, मतलब इंटरेस्टिंग और बहुत अच्छी बात है। लोग अच्छे हैं मेन चीज़। और उसके बाद हम बोल सकते हैं कि वहाँ के लोग जीनियस हैं, ओके, पढ़ाकू है, पढ़ाकू है, बहुत पढ़ते हैं, नॉलेज पर्पज़ है ये सब चीज़ों में। और और एक बात अगर मैं बोलूँगा उसमें ये सिटी के बारे में तो ये है कि आपको आंध्रा के लोग हर एक मतलब एशियन सिटीज़ में भी मिल जाएंगे, ओके, ये भी अवेलेबल है ये सब चीज़ों में, ओके। तो देखो अभी यहाँ के जो नेचुरल रिसोर्सेस है और फेमस है वो आपको बताना है, क्योंकि हम चाहते कि एक दो वीडियो थोड़ा इंटरेस्टिंग हो जाए। आप बता दो कि वहाँ के वहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेस क्या है कमेंट बॉक्स में, या फेमस क्वालिटी क्या है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हो।
ओके, बिज़नेस आइडिया के लिए यहाँ पे हर कोई बिज़नेस आप स्टार्ट कर सकते हो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि एक ही स्पेसिफिक रीज़न के ऊपर आप काम करो। ओके, उसके रिगार्डिंग आप हमारे बिज़नेस आइडिया ऑलरेडी जो हंड्रेड बनाए वो देख सकते हो, और हमसे अगर जुड़े रहे मतलब सब्सक्राइबर हो तो आपको आने वाले बिज़नेस आइडिया भी पता चल जाएगी। ओके, पता चल जाएंगे। अभी आज का जो आ, मतलब जो भी क्वेश्चन रहेगा, ओके, कि आपकी सिटी के बारे में क्या जानना है क्या नहीं है, तो देखो आप हमसे भी डायरेक्टली मतलब इंफॉर्मेशन ले सकते हो। ओके, या कमेंट बॉक्स में भी आप लिख सकते हो, जो भी जिस जिस बंदे को इन्फॉर्मेशन चाहिए रहेगा वो मिल जाएंगे। ओके, अभी ये एक्चुअली वीडियो हम क्यों बना रहे हैं, क्योंकि आप बोलोगे कि यार ये सब कुछ लिखा के लेकिन बता तो कुछ नहीं रहा। देखो मेन चीज़ हम ये बताना चाहते हैं ये वीडियो से कि अपने सिटी का इतना पॉपुलेशन है, मतलब अराउंड टू मिलियन के आगे थ्री मिलियन पे पार है, टॉप टेन टॉप ट्वेंटी सिटीज़ में आता है विशाखापट्टनम। ओके, तो ऑलमोस्ट अगर आप यहाँ पे अपना अच्छा स्टार्टअप कर सकते हो, अपने स्टेट को भी आगे ले लेके जाओगे और अपने कंट्री को भी आगे ले जा सकते हो। आप बिज़नेस स्टार्टअप कर बिज़नेस स्टार्टअप करने के लिए आपको क्या देखना है कि जो जो आपके सिटी में प्रॉब्लम्स आ रहे हैं उसको सॉल्व करने का सॉल्यूशन ढूंढो। अगर वो सॉल्यूशन ढूंढते हो तो बिज़नेस ही हो जाता है एक प्रकार का। ओके, तो बिज़नेस ऐसे ही हुआ जैसे लोग को लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पे नहीं जाने के लिए आ रहा था, तो उन्होंने बस सेवा शुरू, मतलब जो भी गाड़ी का निर्माण हो गया या बस का निर्माण हो गया या ये सब उस रिलेटेड हो गया, जो गाड़ी नहीं ले सकते फिर वो बस से शुरू हो गए। ओके, ये सब चीज़ें, फिर साइकिल आ गई उसमें, ये सब बहुत सारी चीज़ें मतलब इनोवेट करी गई है। तो ये आप कभी भी सोचिए कि जो भी चीज़ें हैं वो आप ये कर सकते हो। दूसरी बात, यहाँ पे आंध्रा में आ, काजू का भी आ, मतलब खेती अच्छा से हो जाता है। ओके, तो उसके रिलेटेड अगर कोई बंदा रहेगा तो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमने ऑलरेडी एक ड्राई फ्रूट का वीडियोस बना चुके हैं, तो उसके रिगार्डिंग आपको कुछ सर्विसेज चाहिए रहेंगे तो भी आप आ, हमें कांटेक्ट करके बोल सकते हो। कोई भी मार्केटिंग से रिलेटेड आपको आ, मतलब काम करना है या ऑलरेडी आप काम करना चाह मतलब आपके प्रोडक्ट का मार्केटिंग करना चाहते हो तो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। ये सिटी वाइज जो भी बिजनेसेस है जिसको आप आगे बढ़ाना चाहते हो, ओके, जो आप करना चाहते हो, आप हमसे डायरेक्टली पूछ सकते हो। या आ, हमारा जो लास्ट जो कॉन्सेप्ट है इंस्टाग्राम सेल्फी कंपटीशन, उसमें भी आप पार्टिसिपेट हो सकते हो। उस उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको फ़ोटो में आपके बैकग्राउंड में जो आपको दिखाना है, ओके, विशाखापट्टनम के बारे में, सिटी के बारे में जो भी खासियत है, ओके ओके, तो वो आप फ़ोटो खींच के पोस्ट कर दोगे अपने इंस्टाग्राम आईडी पे, और वहाँ पे आपको हैशटैग लिखना है NcibusinessTech, ये करके लिखना है, टैग करना है, तो आप उस कंपटीशन में शामिल हो जाओगे। ये कभी भी याद रखना। ओके, और जो भी थाउजेंड के इसमें पहले आएंगे, मतलब हर एक थाउजेंड थाउजेंड में हम एक उसमें से लाइव में एक का नाम निकालेंगे और उसको फ्री ऑफ बिजनेस कंसल्टेंस मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी पैसे वैसे देने की ज़रूरत नहीं है। ओके, और आपको भी पता चल जाएगा कि भाई उसने क्या बिजनेस इंफॉर्मेशन मांगी थी और क्या मिल गई उसको। ओके, ये सब चीज़ों के बारे में। तो इससे क्या आपका नॉलेज भी बढ़ता रहेगा और आपको जो भी बिजनेस सर्च करना है तो उसके रिगार्डिंग हेल्प भी हो जाएगी। ओके, ऐसा है, वैसा ही मतलब ये नहीं है कि वो ही ले सकता, आप नहीं ले सकते, सब ले सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है। ओके, अभी कुछ भी आपके प्रॉब्लम्स या कुछ भी सर्विसेज रिक्वायरमेंट या सजेशंस तो आप हमें मेल कर सकते हो, हमारी टीम आपको कॉल बैक करके उसके बारे में फॉलोअप लेगी। ओके, सर्विसेज चाहिए तो वो कॉन्टैक्ट लेके आप सर्विसेज भी ले सकते हो और अपने सर्विसेज का एंजॉयमेंट करके उसका उपभोग कर ले सक पा सकते हो। अभी ये याद रखिए कि अपना देश महान, देश पहले है, ये कभी भी याद रखना। तो इसके लिए हमेशा अपने देश को और कैसे महान बनाया जाए, तो इसके लिए लोगों से प्यार बांटते रहिए। ओके, आदरपूर्वक मिलिए और मिलते रहिए, क्योंकि बिजनेस का पहला सिद्धांत तो यही है, अगर आप लोगों से मिलोगे नहीं तो आपको कुछ प्रॉब्लम पता ही नहीं चलेगा, आपका प्रोडक्ट बेचना नहीं आएगा। क्योंकि लोगों को मिलते हो तो जब सुनोगे लोगों के कन्वर्सेशन, ये सब चीज़ें, आपको ऑटोमेटिकली आइडिया स्टार्ट हो जाएगा आपके माइंड में कि क्या करना चाहिए। आप अपना बोलने से पहले दूसरे का सुनने का आदत डाल दो। ओके, तो आज के लिए यही था। अगर आपको कोई।